Hello dear students, once again you all are welcome. चलो वेड़ा, last lecture में मैंने आपको सिखाया था polymer की definition और classification polymer की on the basis of source. This is Riyaz Vani. Sir Sir Sir, please जो last lecture आपने पढ़ाया था थोड़ा इसमें रिपीट करू. देड़ा, मैंने आपको उस lecture में सिखाया था own compounders को हम polymers कहते हैं जिनका molecular mass high होता है. 5,000 से लेके कुछ millions तक होता है. और polymers simple molecules के बने होते हैं जिनको हम manomers कहते हैं. और किस तरह manomers से polymers बनेगा उस process को हम polymerization कहते हैं. उसके बाद मैंने बोला था आपको एक है polymers, एक है micromalculis. पालिमर manomers का बना होता है, micromalculis manomers के नहीं बने होते हैं. फिर मैंने polymers की classification आपको सिखाया था. मैंने कहा था, पालिमर को हम different ways से classification करते हैं. सबसे पहली classification थी, on the basis of source. उसमें मैंने कहा था, हम पालिमर को तीन केटागरी में करस्पे करते हैं. एक को हम natural polymer कहते हैं, दूसरे को हम synthetic polymer कहते हैं, और तीसरे को हम semi synthetic polymer कहते हैं. मैंने उसमें कहा था, जो plantis से obtain होंगे, जो animals से obtain होंगे, उनको हम natural polymer कहते हैं. जिनको लैब में synthesis करेंगे, उनको हम synthetic polymer कहते हैं. जिनको पहले हम plantis और animals से obtain करेंगे, लेकिन use करने से पहले उनकी modification करते हैं, उनको हम semi synthetic polymer कहते हैं. सर थेंक्यू, सर थेंक्यू. चलो बेटा, आज हम discuss करेंगे, second type of classification. Classification based upon structure. सर सर क्या मतलब है? मतलब है बेटा, structure के बियाद पे, हम polymer को तीन category में classify करते हैं. एक को हम linear polymer कहते हैं, दूसरे को हम branched chain polymer कहते हैं, तीसरे को हम cross linked polymer कहते हैं. चलो बेटा, पहले हम इसको discuss करेंगे, linear chain polymer को. उस polymer को हम linear chain polymer कहते हैं, जिसकी structure linear होगी. ऐसे structure होगी. यानि कोई side में branch नहीं होगी. उस polymer को हम linear chain polymer कहते हैं. यानि वो polymer, जिसमें monomeric units linked होंगे, इस तरह तुपहार में linear chain. वहाँ पे एक linear chain बनेगी, उसको हम linear polymer कहते हैं. इन में ते कोई side में branch नहीं है. इसलिए इनकी packing बहुत अच्छी तरह से होती हैं. ये well packed होते हैं. जिसकी वज़ज़ से, जो intermolecular force of attraction है, वो high होता है. बेटा, जब porous of attraction हाई होगा, इसका मतलब है, इनकी density भी हाई होगी. इसका मतलब है, इनकी tensile से ट्रंगत भी हाई होगी. इसका मतलब है, इनका bylin point भी हाई होगा. वो polymer, जिनकी structure linear होगी, उन polymers को हम linear polymers कहते हैं. इनकी well packed structure होती है, उसकी वज़से, इनमें inter-malcular forus जो है, वो strong होता है, जिसकी वज़से, इनकी density भी हाई होती है, tensile से ट्रंगत भी हाई होती है, और इनका melting point भी हाई होता है. इनकी example हैं बेटा, high density polyethylene, इनकी example हैं बेटा नाइलान, इनकी example हैं बेटा पालिस्टर, इनकी example हैं पालिविनाइल कुलोरेड इसी तरह बागी. आप कम से कम एक example को याद रखोगे, वो है high density polyethylene. एक clear हो गए हैं बेटा, बता मुझे, हाँ, आप बता मुझे बेटा, कि इस पालिमर को हम linear पालिमर कहते हैं? सर, एक ऐसा पालिमर है linear पालिमर, जिसकी structure linear हो गए. इसमें इस तरह मानुमर यूनिट्स linked होते हैं, इनमें एक linear chain बन जाते हैं. बहुत अच्छा बेटा, सर, इनमें तो कोई side में तो chains नहीं, इसलिए well packed होते हैं, जिसकी वज़े से इनके दर्म्याँ फोरस, इंटर मार्कोलो फोरस हाई होता है, जिसकी वज़े से सर, इनकी density भी, इनकी tensile सिटरंगत भी, इनका melting point भी वो हाई होता है. अब हम बेटा मूँ करेंगे next पे, जिसका नामे branch chain polymer, सर, सर, मैं इस का अंसर बताऊंगा, जी बेटा बोले, सर, ये तो आसान है अब, जिसमें side में branch सूंगे, वही branch chain होगा, येस बेटा, येस बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वो पालिमर, वो पालिमर, जिसमें side chain सूंगे, जिनको हम branch कहते हैं, इनकी different language होती है, उस पालिमर को हम branch chain पालिमर कहते हैं, एक ऐसा पालिमर, एक ऐसा पालिमर, जिसमें manumer unit जाइन डूंगे, to form long chains, with side chains भी होंगे, इन side chains की language different होती है, due to these side chains, बेटा, इन side chains की वाज़ा से, इनकी packing well defined नहीं है, इनकी well packed structure नहीं है, इसलिए क्या है बेटा, इनकी irregularly packed होते हैं, therefore, इन में low tensile से ट्रंगद भी होता है, इनकी density भी low होती है, इनका boiling point भी low होता है, इनका melting point भी low होता है, किन से बेटा? linear polymer से, फार इक्जाम्पल, इनकी example है, low density polyethene, या glycogen, या sitarge, इनकी example क्या थी? high density polyethene, इनकी example क्या है? low density polyethene, clear हो गए बेटा, जिनकी structure linear होगी, linear polymers, जिनकी structure branched होगी, branched chain polymers, अब बेटा last है, cross-linked polymers, देखो, बेटों यह मैंने, एक chain बनाई है linear, यह मैंने दूसरी chain बनाई है linear, जब इन chains के दरम्यान, links होंगे, उस type of polymer को हम, cross-linked polymers कहते हैं, वो polymers, जिन में manumer units are cross-linked together, तो फारम three-dimensional network, ऐसे होंगे, यहां से भी cross-linked, यहां से भी, यहां से भी cross-linked होंगे, उन polymers को हम, cross-linked polymers कहते हैं, पर एक्जाम्पल बेटा, इनकी जो एक्जाम्पल है, वो है backlight, इनकी एक्जाम्पल है, एक निट, backlight, यह है इनकी एक्जाम्पल, फार एक्जाम्पल, backlight, अब classification, इस, यह जो slide आपके पास है, बेटा, इसमें मैंने classification बताई है, on the basis of structure, structure के बन्याद पे, तीन तरह के, पालिमर से, एक को हम linear पालिमर्स कहते हैं, दूसरे को हम branched chain पालिमर कहते हैं, और तीसरे को हम, cross-linked पालिमर कहते हैं, आप इसको बेटा कापी करो, उसके बाद हम next पे आएंगे,